देखिए फर्स्ट इलस्ट्रेशन जो है वो आपके बुक का है। ये केवल और केवल मैंने कहा था कुछ अपन पाँच सात इलस्ट्रेशन जो दे रखे हैं वो केवल इंटरेस्ट और प्रिंसिपल अमाउंट की कैलकुलेशन के लिए दे रखे हैं, और आपको सभी क्वेश्चंस के अंदर सबसे पहले वो टेबल बनानी ही पड़ेगी। जब वो अलग पता होगा तभी अपन आगे की एंट्रीज करेंगे। देखो क्या लिखा है, on first April 2020 X purchase a car from Y on hire purchase system. Total cash price of the car 1 lakh. Cash price जानते हो ना, अगर हम कैश में परचेज करते हैं तो कितने में आती वो, 1 लाख में। Payable as 21,920 down and 3 annual instalment 40,000 each payable at the end of the first second third year on 31 March each year. तो डाउन पेमेंट तो 21,920 हो गया और बाकी तीन चालीस चालीस हजार की इंस्टॉलमेंट आपको पे करनी है। इंटरेस्ट रेट आपको दे रखा है 25% per annum. Calculate the amount of interest and capital value including in each instalment. करें भाई, चलिए सबसे पहले कैलकुलेशन ऑफ इंटरेस्ट। इसमें सबसे पहले तो अपन लिखते हैं पर्टिकुलर, पर्टिकुलर्स ऑफ इंस्टॉलमेंट भी लिख सकते हैं, केवल पर्टिकुलर लिख दो कोई दिक्कत नहीं है। फिर इंस्टॉलमेंट पहले लिखते हैं आउटस्टैंडिंग कैश प्राइस कि कितना बाकी है, तो ये आउटस्टैंडिंग कैश प्राइस, इंस्टॉलमेंट, फिर इंटरेस्ट, और इंस्टॉलमेंट में से इंटरेस्ट लेस करेंगे तो क्या आएगा, प्रिंसिपल अमाउंट।
चलिए बताएँ, सबसे पहले अपन टोटल कैश प्राइस लिखते हैं हमेशा। टोटल कैश प्राइस बताओ कितना है?
वन लाख वन लाख
वन लाख है, ये वन लाख। और इसमें सबसे पहले लेस करेंगे डाउन पेमेंट।
क्योंकि वो भी कैश ही हो गया।
हम्म, कितना है डाउन पेमेंट बताओ?
इक्कीस नौ सौ बीस।
इक्कीस नौ सौ बीस। अरे ठीक है, ये एक तरह से आपकी शुरुआत की इंस्टॉलमेंट ही हो गई। अरे इंस्टॉलमेंट ही एक तरह से शुरुआत की। अच्छा, लेकिन उसमें कोई इंटरेस्ट नहीं होता, वो तो शुरुआत में अपन दे रहे हैं, तो ये पूरा का पूरा तो प्रिंसिपल अमाउंट ही होता है भाई।
नहीं वो प्रिंसिपल अमाउंट
यहां तक कोई दिक्कत? चलिए अब ये माइनस करेंगे तो इसका बाकी बैलेंस बच जाएगा कितना है,
अठहत्तर
सेवन एट जीरो एट जीरो। अब आप इसमें लेस करोगे फर्स्ट इंस्टॉलमेंट, बताएं भाई।
Forty thousand.
अब इंस्टॉलमेंट आप यहां लिखोगे ये फोर्टी थाउजेंड। अब मुझे इंटरेस्ट निकालना है, तो इंटरेस्ट आपको ट्वेंटी फाइव परसेंट गिवन था, ट्वेंटी फाइव परसेंट किसका?
Sir twenty five. Sir forty thousand.
total का annual का।
Forty thousand
हमेशा ध्यान रखना ये जो आउटस्टैंडिंग कैश प्राइस है इस पे निकलता है। भाई एक लाख था जिसमें इतना तो हम दे ही चुके ना, तो इसी पे निकलेगा।
हाँ।
तो जब आप इसका seventy eight zero eight zero का ट्वेंटी फाइव परसेंट निकालोगे तो ये आ रहा है वन नाइन फाइव टू जीरो। तो मतलब चालीस हजार में इतना तो क्या है, इंटरेस्ट ही है। तो इसका मतलब आपका प्रिंसिपल अमाउंट कितना है? अरे ठीक है, अच्छा ये यहां आके क्या हो जाएगा, माइनस। चालीस हजार दे रहे हो लेकिन उसमें प्रिंसिपल अमाउंट तो इतना ही है, तो वो जाके यहां क्या होगा, माइनस। तो माइनस करोगे तो ये फिफ्टी सेवन सिक्स हंड्रेड आ गया। फिर सेकंड इंस्टॉलमेंट कितना है भाई, वही फोर्टी थाउजेंड।
जी सर।
अच्छा अब इंटरेस्ट ट्वेंटी फाइव परसेंट किस पे निकलेगा, फिफ्टी सेवन सिक्स हंड्रेड पे, तो ये आपका आ जाएगा फोर्टीन थाउजेंड फोर हंड्रेड।
स्पेस सत्तावन
फिर इसमें से माइनस करेंगे ट्वेंटी फाइव सिक्स हंड्रेड, अरे कोई दिक्कत? और ये ट्वेंटी फाइव सिक्स हंड्रेड यहां से क्या हो जाएगा, माइनस, तो आपका बचा थर्टी टू थाउजेंड।
भैया मैं क्लास में हूँ अभी ग्यारह
फिर इसमें लेस करेंगे थर्ड इंस्टॉलमेंट।
हाँ या तो आप मैं ओके कर दूँगा, ऑल ओके कर दूँगा, आप भेज दोगे।
चलो देखो इधर चालीस हजार आपका इंस्टॉलमेंट है, इंटरेस्ट 25%, इसका 25% निकालोगे तो 8000 निकलेगा। लेकिन ध्यान रखना कई बार पॉइंट्स में आता है तो उसको राउंड ऑफ वगैरह कर देते तो हल्का फुल्का डिफरेंस आता है, तो लास्ट वाले को हमेशा बैलेंसिंग फिगर निकालना। वो माँगता कितना है लास्ट में? 32, आप उसे कितना दे रहे हो? 40, तो इसका मतलब इंटरेस्ट कितना दे रहे हो? 8000। हालाँकि इस क्वेश्चन में तो इसका 25% निकालोगे तो भी 8000 ही आ रहा है, लेकिन अपन आगे के क्वेश्चन जब देखेंगे तो उसमें थोड़ा बहुत क्या आ सकता है डिफरेंस, हल्का फुल्का डिफरेंस आता है, तो आप निकाल भी लेना और डिफरेंस भी कर लेना, तो हल्का फुल्का ही डिफरेंस आएगा, उसको आप लिख देना। अरे ठीक है, तो लास्ट वाला हमेशा बैलेंसिंग फिगर करके लिखना। तो ये माइनस करोगे तो कितना आ गया 32, और ये 32 यहां माइनस करोगे तो ये आपका हो गया नील। अरे कोई दिक्कत? अब ये जब टोटल करोगे तो टोटल पेमेंट आ जाएगा। हम टोटल पेमेंट उसको 141,920 कर रहे हैं, ये टोटल क्या आ जाएगा? इंटरेस्ट 41,920, और ये आपका कैश प्राइस जो 1 लाख है उसी के इक्वल आएगा। अरे प्रिंसिपल अमाउंट तो कैश प्राइस ही होता है ना। तो आपको सभी क्वेश्चन में सबसे पहले इस तरह से क्या करना है, टेबल बनानी पड़ेगी कैलकुलेशन ऑफ इंटरेस्ट की। ये तो पहला केस है, आगे के जितने अपन क्वेश्चन करेंगे मैक्सिमम में तो यही चीज रहती है, जहां आपको कैश प्राइस भी गिवन है, आपको इंस्टॉलमेंट भी गिवन है और इंटरेस्ट की रेट भी गिवन है, लेकिन अलग-अलग केसेस कितने हो सकते हैं उसके अपन इंडिविजुअल क्वेश्चन करेंगे।